Hey good morning guys. So फिलहाल टाइम हो रहा है 10 बज चुके हैं। अपनी nexon की आज थर्ड सर्विसिंग होने वाली है जो 15,000 किलोमीटर रनिंग के बाद ही होती है। तो अपनी गाड़ी फ़िलहाल तो 14,500 घूम चुकी है। तो आज मैं जा रहा हूँ, शोरूम वालों का कॉल आ चुका था कि 10 बजे आप आ जाओ, हम आपकी कार की सर्विसिंग कर देंगे। तो इस वीडियो में मैं आज आपको फुल experience बताऊंगा कि थर्ड सर्विसिंग में टोटल जो कॉस्ट होती है वो कितनी रहने वाली है, और जो अपनी nexon में 15,000 किलोमीटर रनिंग के बाद जो जो प्रॉब्लम मेरे साथ हुई है वो सारी प्रॉब्लम मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो फर्स्ट प्रॉब्लम मैं उनको यही बताने वाला हूँ कि अपनी कार का जो रिवर्स गियर है वो अटकता है। उस पर मैंने लास्ट वाले वीडियो में भी मैंने बोला था कि जो अपना रिवर्स गियर वाला प्रॉब्लम है वो होता है। सेकंड cabin noise होती है अपने कार में, वो भी मैं उन लोगों के साथ बताने वाला हूँ। तो सीधा हम शोरूम में ही मिलते हैं। तो फिलहाल हम शोरूम पर आ चुके हैं। तो यही वाला शोरूम है मैक्स मोटर्स नासिक। इस शोरूम की मैं आज आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, लेकिन 10-15 मिनट में अपना नंबर लग जाएगा।
मागच्या डोरचा पण आवाज येतो ना रे. हा,
नहीं मांग।
अरे बॅक साइड रे, राइट.
तो यहाँ पे अपना स्टेटमेंट आ चुका है, गाड़ी ऊपर टॉप पे जा चुकी है। अब मैं और संकेत भाई जा रहे हैं साथ में।
Hi guys,
खाली 15,000 किलोमीटर पे इतनी प्रॉब्लम आ चुकी है।
बैक पेज भरने वाला था, फिर हमने नोट नहीं किया.
अब देखेंगे ये होता है क्या नहीं प्रॉब्लम सॉल्व।
वो चाचा खड़े ऊपर.
अगर हमने उनको बोला कि अगर डैशबोर्ड का प्रॉब्लम सॉल्व करना हुआ तो क्या करना पड़ेगा, फिर उन्होंने बोला कि आपको गाड़ी एक दो दिन हमारे पास छोड़नी पड़ेगी, उसके बाद ही वो प्रॉब्लम सॉल्व होगी।
Hi guys.
तो मैंने यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं। ये चेंज क्या लगा?
क्या नहीं सर, वो देखा.
जब आपकी कार 50,000 किलोमीटर रनिंग हो जाएगी तो आपको क्या करना है, ये वाले टायर आगे डालने और आगे वाले पीछे डाल लेने। सर्विसिंग हो चुकी है। मैं यहाँ से निकलने के बाद आपको बताऊंगा कि क्या प्राइस वगैरह क्या आया है।